आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कुल्हड़ पिज्ज़ा की बहुत ही आसान रेसिपी। आप इसे घर पर भी बना सकते हैं, बहुत ही कम टाइम में एकदम जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए हम आज की मज़ेदार वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कुल्हड़ पिज्ज़ा बनाने के लिए यहाँ पे हम लेंगे ब्रेड। तो ब्रेड को इस तरीके से हमने छोटे छोटे क्यूब्स में काट लिए हैं। अब यहाँ पे ऐड करेंगे हम सब्जियाँ। जो भी सब्जियाँ आपको पसंद है आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर ऐड किए हैं। अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे pizza सॉस और मेयोनीज ऐड करेंगे। तो यहाँ पे सिंपल मेयोनीज हमने डाला है, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे, ऑर्गेनो स्प्रिंकल करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे मसालों के साथ। और जो हमारी स्टफिंग है वो कुल्हड़ पिज्ज़ा की एकदम बनकर तैयार हो चुकी है और इसमें कुछ भी नहीं डालना रहता, एकदम सिंपल तरीके से आप इसे घर पर बना सकते हैं। तो अब चलिए हम चलते हैं कुल्हड़ पिज्ज़ा बनाने के लिए। तो यहाँ पे हमने दो कुल्हड़ लिए हैं चाय वाले, आप कोई भी कुल्हड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें सबसे पहले हम स्टफिंग डालेंगे दोनों में। स्टफिंग ऐड करने के बाद हम इसमें चीज़ ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमने चीज़ क्यूब चीज़ का ऐड किया है, उसे हमने ग्रेट कर लिया था। फिर उसके ऊपर से हम स्टफिंग डालेंगे दोनों में और स्टफिंग डालने के बाद फिर हम दोबारा इसके ऊपर से चीज़ ऐड करेंगे। तो आप जितना चीज़ ऐड करेंगे उतना ही ज़्यादा ये टेस्टी बनेगा। तो आप बीच बीच में जब भी स्टफिंग डालें तो उसके लेयर में चीज़ को ज़रूर ऐड करें। तो इस तरीके से चीज़ डाल करके हमारा जो कुल्हड़ पिज्ज़ा है वो बेक होने बेक होने के लिए तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे सिंपल से हम हल्का सा इसमें तेल लगाएंगे कढ़ाई में। तेल लगाने के बाद हम इसके ऊपर डायरेक्ट रख करके इसे तीन से चार मिनट अच्छे से बेक कर लेंगे। ढक करके हमें इसे तीन से चार मिनट तक बेक कर लेना है और बहुत ही कम टाइम में कुल्हड़ पिज्ज़ा हमारा बेक होकर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना ही ज़्यादा ये टेस्टी लग रहा है देखने में और खाने में भी उतना ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आप इसे घर पर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और इसे खाने से पहले इसके ऊपर ऑर्गेनो वगैरह स्प्रिंकल करके आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें।